हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरी चैनल Healthy Life में। दोस्तों, गर्मियों में लू से बचना हो या शरीर को करना हो तरोताज़ा, नींबू से अच्छा कोई और विकल्प नहीं हो सकता। नींबू अपनी खटास के लिए लोकप्रिय है। इसके रस का इस्तेमाल जायकेदार व्यंजनों से लेकर कई तरह की रिफ्रेशिंग ड्रिंक्स बनाने के लिए किया जाता है। नींबू के फ़ायदों को लेकर कई वैज्ञानिक शोध भी हो चुके हैं। आज के ये वीडियो में हम नींबू के फ़ायदों के बारे में चर्चा करेंगे और ये वीडियो में हम ये भी देखेंगे कि कोरोना जैसी बीमारी से लड़ने के लिए नींबू का इस्तेमाल कैसे किया जा सकता है। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप ये वीडियो पूरा देखिए बिना स्किप किए। मगर आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, अभी तक आपने ये चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या आप ये चैनल पे नए हैं तो कृपा करके इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बाजू में दिए गए बेल आइकन यानी कि घंटी के बटन को दबा दीजिए और उसमें ऑल बटन पे क्लिक कर दीजिए, जिससे आने वाले मेरे सभी वीडियोस की आपको इंस्टेंट नोटिफिकेशन मिलेगी। दोस्तों, सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। जो दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब किया है उनको बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलिए दोस्तों, आगे बढ़ते हैं नींबू के फायदों के साथ। नंबर वन, अपच का इलाज करने के लिए। दोस्तों, नींबू का रस अपच और कब्ज का इलाज करने में मदद करता है। आप अपने खाने में नींबू की कुछ बूंदों को मिला के पाचन में आपकी सहायता कर सकते हैं। यह एक रक्त शोधक के रूप में भी कार्य करता है, इसलिए दोपहर या रात के भोजन के बाद नींबू से एक अच्छा ताज़ा पेय बनाएं और उसे पिए। कई स्थानों में इसे ताज़ा नींबू का सोडा भी कहा जाता है। इस पेय को बनाने के लिए आपको नींबू का रस, ठंडा पानी, सोडा, नमक और मिठास के लिए शक्कर या शहद की ज़रूरत पड़ती है। नंबर टू, बुखार के लिए। दोस्तों, नींबू ठंड, फ्लू या बुखार से पीड़ित व्यक्ति का इलाज करने में मदद करता है, क्योंकि यह शरीर में पसीने को बढ़ाकर बुखार को तोड़ता है। नींबू एंटीबॉडी और सफ़ेद रक्त कोशिकाओं के उत्पादन में सहायक होता है, जो शरीर में सूक्ष्मजीवों से लड़ने में मदद करते हैं। बुखार के दौरान नींबू का इस्तेमाल करने से यह शरीर में डायफोरेसिस की मात्रा को बढ़ाता है, जिसके कारण बुखार कम होता है। रक्त शोधक होने की वजह से यह मलेरिया और हैजा जैसी बीमारियों का इलाज करने में भी मदद कर सकता है। इसी कारण से यह कोरोना जैसी बीमारियों से लड़ने के लिए भी हमारी मदद कर सकता है। नंबर थ्री, दांतों की देखभाल के लिए। दोस्तों, नींबू अक्सर दंत चिकित्सा देखभाल में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। अगर ताज़ा नींबू का रस दांतों के क्षेत्र में लगाया जाए तो यह दर्द से छुटकारा पाने में सहायता कर सकता है। मसूड़ों पर रस की मालिश करने से खून बहना कम हो सकता है, जबकि कई मसूड़ों के रोगों और उनके कारण होने वाली बुरी गंधों को नष्ट भी कर सकता है। सफ़ेद दांत पाने के लिए भी नींबू का उपयोग किया जा सकता है। साथ साथ यह सांस की बदबू को रोकने के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
नंबर फोर, बालों के लिए। दोस्तों, नींबू का रस व्यापक रूप से बालों की देखभाल के उपचार में उपयोग किया जाता है। रूसी बालों के झड़ने और बालों और स्कल्प से संबंधित समस्याओं का इलाज करने के लिए नींबू का इस्तेमाल किया जा सकता है। यदि आप नींबू का रस सीधे बालों पर लगाते हैं तो यह आपके बालों को एक प्राकृतिक चमक दे सकता है। नींबू रूसी को हटाने के लिए एक प्राकृतिक उपाय है। बालों की जड़ पर नींबू के रस का उपयोग कर रूसी को खत्म कर सकते हैं। तेलीय बाल के लिए नींबू के रस और सिरका के मिश्रण को बालों की जड़ में लगाने से रूसी कम होती है और साथ ही साथ यह आपके बालों को अधिक तेलीय होने से भी रोकता है। दो मुहे बालों के लिए नींबू के रस और जैतून के तेल का मिश्रण बालों में लगाने से दो मुहे बाल भी ठीक होते हैं। जू से छुटकारा पाने के लिए बालों में से जू से छुटकारा पाने के लिए नींबू का रस लहसुन या बादाम पेस्ट के साथ मिलाएं और इसे बालों की जड़ों पर लगाएं। यह जू हटाने का एक प्राकृतिक उपाय है। नंबर सिक्स, त्वचा के लिए। दोस्तों, नींबू का रस एक प्राकृतिक एंटीसेप्टिक दवा होने के कारण त्वचा से संबंधित समस्याओं का भी इलाज कर सकते हैं। इसके रस को सनबर्न के दर्द को कम करने के लिए लगाया जाता है। यह मधुमक्खी के डंक के दर्द को भी कम करने में मदद कर सकता है। यह मुहासे और एक्जिमा के लिए भी अच्छा है। यह उम्र को बढ़ने से रोकता है तथा झुर्री और ब्लैक हेड्स को हटाने में भी मदद करता है। पानी और शहद के साथ मिश्रित नींबू का रस त्वचा को चमका सकता है। नींबू में साइट्रिक एसिड होता है जो एक प्राकृतिक ब्लीचिंग एजेंट के रूप में कार्य करता है और आपकी त्वचा के रंग को हल्का और चमकदार बना देता है। नंबर सेवन, जले के निशान को कम करने के लिए। दोस्तों, नींबू में साइट्रिक एसिड होता है जो स्वाभाविक रूप से जले के निशान को हटाने में मदद करता है। जली हुई त्वचा के निशान कम करने के लिए नींबू के रस को लगाएं और दो मिनट के लिए मालिश करें। इस प्रक्रिया को नियमित करने से आपके जले के निशान कम हो जाएंगे। नंबर एट, आंतरिक रक्तस्राव को रोकने के लिए। दोस्तों, नींबू में एंटीसेप्टिक गुण होते हैं, इसलिए यह आंतरिक रक्तस्राव को रोक सकता है। आप नींबू का रस थोड़ी सी रुई पर लेकर नाक के रक्तस्राव को रोकने के लिए इसे अपने नाक के अंदर रख सकते हैं। नंबर नाइन, वजन को कम करने के लिए नींबू के फायदे। दोस्तों, journal of clinical biochemistry and nutrition में प्रकाशित एक अध्ययन से पता चलता है कि नींबू में पॉलीफेनॉल एंटीऑक्सीडेंट अधिक मात्रा में होता है और फैट वाले आहार का सेवन करने वाले चूहों में इसका सेवन के बाद वजन का घटना देखा गया है, जिससे यह साबित होता है कि नींबू के उपयोग से वजन कम होता है। यदि कोई व्यक्ति नींबू के रस को गर्म पानी और शहद के साथ पीता है तो यह शरीर के वजन को कम करने में मदद कर सकता है। नंबर टेन, श्वसन समस्याओं के लिए। दोस्तों, नींबू का रस श्वसन समस्या और सांस लेने की समस्याओं से राहत दिलाने में सहायता कर सकता है, जैसे कि अस्थमा के दौरे से पीड़ित व्यक्ति को शांत करने की क्षमता विटामिन सी का एक समृद्ध स्रोत होने के नाते यह अधिक दीर्घकालीन श्वसन विकारों से निपटने में मदद करता है। हैजा और मलेरिया जैसी बीमारियों का इलाज नींबू के रस के साथ किया जा सकता है, क्योंकि यह एक रक्तशोधक के रूप में कार्य करता है। नंबर ट्वेल्व, पाँव दर्द से राहत पाने के लिए। दोस्तों, नींबू एक सुगंधित और एंटीसेप्टिक एजेंट है और पैर को आराम देने के लिए उपयोगी है। गर्म पानी में कुछ नींबू का रस मिलाएं और तत्काल राहत और मांसपेशियों के आराम के लिए इसे मिश्रण में अपने पैरों को डुबाएं। नंबर थर्टीन, गठिया का इलाज करने के लिए। दोस्तों, यह एक मूत्रवर्धक भी है और गठिया का इलाज कर सकता है। यह शरीर से जीवाणु और विषाक्त पदार्थों को फ्लश करने में मदद कर सकता है। इसीलिए यह कोरोना जैसी बीमारियों से मुक्ति पाने के लिए या तो कोरोना से बचने के लिए कारगर उपाय साबित हो सकता है। नंबर फोर्टीन, गले के संक्रमण से बचाए। दोस्तों, अपने एंटीबायोटिक गुणों के कारण नींबू एक उत्कृष्ट फल है जो गले में संक्रमण से संबंधित समस्याओं से लड़ता है। नंबर सेवनटीन, उच्च रक्तचाप के लिए नींबू के फायदे। दोस्तों, नींबू का रस पीना दिल की समस्याओं से पीड़ित लोगों के लिए सहायक होता है, क्योंकि इसमें पोटेशियम होता है। यह उच्च रक्तचाप, चक्कर आना और मतली को नियंत्रित करता है, क्योंकि यह मन और शरीर दोनों के लिए एक शांत सेंसेशन प्रदान करता है। यह आमतौर पर मानसिक तनाव और अवसाद को कम करने के लिए काम करता है। तो दोस्तों, आशा रखता हूं कि आज का ये वीडियो देखने के बाद आपको नींबू के फायदों के बारे में उपयोगी जानकारी हासिल हुई होगी। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया है तो कृपया इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अपने दोस्तों और परिवारजनों में शेयर कीजिए। यदि आप अन्य कोई विषय के ऊपर वीडियो देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट में लिखें, मैं वो सब्जेक्ट के ऊपर वीडियो बनाने की अवश्य कोशिश करूंगा। Thank you.